फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ कि जो भी आपके पास three wheeler हो, जो कि इसमें ट्रेलिंग आर्म होता है और वो ट्रेलिंग आर्म हमारा चेसिस के माध्यम के साथ जुड़ा रहता है एक बोल्ट के माध्यम से। तो फ्रेंड्स, हमें इसमें कौन सी सेटिंग करनी है, जिस सेटिंग को करने के बाद हमारी गाड़ी के अंदर suspension में बहुत मज़ेदारी आ जाएगी और बिना कुछ खर्च किए और आपकी लाइफ बढ़ जाएगी हमारी गाड़ी की। तो फ्रेंड, वीडियो में स्टार्टिंग से लास्ट तक जुड़ रहे हैं। जो भी हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड देखिए, इस तरीके से एक अपना नट होता है ट्रैम का बोल्ट का, बाईस नंबर का नट खोलने के बाद इस तरीके से उस बोल्ट को बाहर निकालना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बोल्ट जो है हमारा ये बिल्कुल सूखा है, इस पर कोई ग्रीसिंग नहीं है, ऑयलिंग नहीं है। तो हमें क्या करना है फ्रेंड्स, इस पर हमें अच्छी तरीके से ग्रीस करना है, क्योंकि ग्रीस करने के बाद जब हम इस बोल्ट को फ्रेंड्स इसके अंदर लगाएंगे तो उसका क्या बेनिफिट होने वाला है वो भी देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूँ हल्के साथ। जब हम इस तरीके से बोल्ट पे पूरा ग्रीस भर के लगा देंगे और पीछे से ट्रेलिंग आर्म के माध्यम से बोल्ट हमारा गाड़ी के अंदर कनेक्ट हो जाएगा, वापस से इस बोल्ट को टाइट करना है फुल्ली। इसका बेनिफिट ये होगा, जो हमारा ट्रेलिंग आर्म के अंदर जो बुश लगे थे फ्रेंड आपने देखे थे, वो हमारे चलेंगे, ख़राब नहीं होंगे, क्योंकि अगर वो एक बार जाम हो जाते हैं तो वो गर्म करके वेल्डिंग से निकालने पड़ते हैं।